फ्रेंड्स नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का welcome करता हूं आपके ही अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, फेसबुक और आईजीटीवी नेटवर्क पर। फ्रेंड्स, हम आपके लिए लेकर आए हैं स्पेशल सीरीज के अंतर्गत शकुन अपशकुन, शुभ अशुभ, ऑस्पिशियस इनऑस्पिशियस। जी हाँ, और इस स्पेशल सीरीज शकुन अपशकुन के अंतर्गत आज हम बात करने जा रहे हैं बहुत ही खास विषय पर जो हम सबके जीवन से बहुत खास तौर से जुड़ा हुआ है। शकुन शास्त्र से जाने जूते चप्पल भी बना सकते हैं, बन सकते हैं बर्बादी का कारण। जी हाँ, जूते चप्पल भी बन सकते हैं बर्बादी का कारण, जाने शकुन शास्त्र की बात। जी हाँ, आइए इस बारे में जानते हैं। देखिए, जीवन में शुभ और अशुभ सिक्के के दो पहलू हैं, है ना। और शुभता की जरूरत है क्योंकि जीवन में हर किसी को सुख, समृद्धि और शुभता चाहिए। हर काम या वस्तु को लेकर शकुन विचार किया जाता है, क्या शुभ रहेगा या नहीं रहेगा। सदियों से ही शकुन अपशकुन के विचारों के साथ ही जीवन यात्रा चली आ रही है। प्राचीन ग्रंथ शकुन शास्त्र में जीवन के हर पहलू के शुभ अशुभ परिणामों को बताया गया है। पृथ्वी पर जन्म लेते ही मनुष्य का संबंध नवग्रहों से जुड़ जाता है और इन्हीं नवग्रहों से जुड़ी तमाम चीजें भी हैं और उसके जीवन में आजीवन प्रभाव करते हैं। जैसे हमारे जूते चप्पल। क्या ये आप जानते हैं कि जो हमारे जूते हैं, फुटवियर है, ये कितना बड़ा महत्व रखता है हमारे जीवन में? आप क्या रोड पे नंगे पांव चलते हैं? नहीं ना। आप बाथरूम में भी स्लिपर्स पहन के जाते हैं। शकुन शास्त्र के अनुसार पैरों में पहने जाने वाले जूते चप्पल का संबंध शनि, राहु और केतु से होता है। शकुन शास्त्र के अनुसार जूते चप्पल का संबंध सेहत के साथ साथ आपके सौभाग्य के साथ भी जुड़ा हुआ है। आइए जानते हैं जूते चप्पल से जुड़े शकुन अपशकुन। देखिए, पुराने जूते चप्पल घर में रखने से नकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है, इसलिए हम दीपावली पर क्या करते हैं, पुराने जूते जितने भी होते हैं, जूते चप्पल, उनको बाहर फेंक देते हैं। पुराने जूते चप्पल घर में रखने से मानसिक और आर्थिक परेशानियों का सामना करना पड़ता है। घर के बाहर अव्यवस्थित तरीके से जूते चप्पल रखने से नेगेटिव एनर्जी एक्टिव हो जाती है। पूजा घर या किचन की दीवार से सटाकर जूते चप्पल के रैक नहीं रखने चाहिए, ऐसा करने अशुभ माना गया है। उत्तर दिशा या आग्नेय कोण और ईशान कोण में जूते चप्पल की रैक या अलमारी नहीं बनवानी चाहिए।
क्योंकि ये अशुभता मानी जाती है। ईशान ईश्वर की दिशा है, अग्नेय जो है वो महिलाओं के लिए दाम्पत्य सुख की दिशा है और उत्तर दिशा धन की दिशा है, कुबेर की दिशा है, शिव का वास उसी दिशा में होता है। बिस्तर के नीचे जूते चप्पल रखने से स्वास्थ्य प्रभावित होता है। भूरे रंग के जूते कार्य क्षेत्र के लिए अशुभ माने जाते हैं, अतः भूरे जूते पहनकर ऑफिस जाने से बचना चाहिए। जब जूते चप्पल जल्दी जल्दी खराब होने लगे तो समझ लीजिए कुंडली में शनिदेव बिगड़ गए और अशुभ फल दे रहे हैं। टूटी चप्पल या जूते को जल्द से जल्द घर से बाहर कर देना चाहिए, अन्यथा शनि के अशुभ फल के कारण रोजगार में दिक्कतें आ जाती हैं। भूलकर भी चप्पल जूते को सीढ़ी के नीचे नहीं रखना चाहिए। सीढ़ी के नीचे का जो स्थान होता है वो राहु का स्थान होता है। ऐसा करने से राहु बलवान हो जाता है, जिससे आकस्मिक हानि के योग बनते हैं। ब्रह्म स्थान यानी कि घर का जो सेंटर है और ईशान कोण में फुटवेयर नहीं रखने चाहिए, अन्यथा बृहस्पति के अशुभ फल के कारण दुर्भाग्य जन्म लेता है। घर के मुख्य दरवाजे के ठीक बाहर यानी दहरी पर जूते चप्पल नहीं उतारने चाहिए, अन्यथा सौभाग्य प्रभावित होता है। स्पेशली महिलाओं के लिए पति के सुख में दिक्कत आ जाती है। घर में अव्यवस्थित ढंग से जूते चप्पल रखने से शनि ग्रह की अशुभता बढ़ती है, जिससे परिवार में मानसिक तनाव बना रहता है। घर में अव्यवस्थित ढंग से जूते चप्पल रखने से शनि ग्रह की अशुभता बढ़ती है, जिससे परिजनों के कामों में कदम कदम पर बाधाएं आती है फैमिली मेंबर्स के। घर के बाहर पहनने वाले जूते या चप्पल को पहनकर घूमने से बाहर की गंदगी के साथ साथ नकारात्मक ऊर्जा का भी प्रवेश भवन में हो जाता है, इसलिए बाहर के जूते बाहर ही उतारें और रैक को हमेशा ढककर रखें। शनिवार के दिन जूते चप्पल नहीं खरीदने चाहिए। ऐसा करने से शनि का कुप्रभाव पड़ता है, जिससे किस्मत बिगड़ जाती है। और आखिरी बात, बुधवार के दिन नए जूते नहीं पहनने चाहिए। ऐसा करने से बने बनाए काम बिगड़ जाते हैं। तो दोस्तों, हमने जाना जूते चप्पल से जुड़े शकुन अपशकुन, और आपको ये भी बताया कि कैसे जूते चप्पल भी बना सकते हैं, बन सकते हैं बर्बादी का कारण। कल आपसे किसी और विषय पर, इंपॉर्टेंट विषय पर बात होगी स्पेशल सीरीज के अंतर्गत। आज के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।